एक दिन एक लोमड़ी ने एक सारस को रात के खाने के लिए आमंत्रित किया। सारस निमंत्रण से बहुत खुश हुआ क्योंकि उसे खाने का काफ़ी शौक था। वह समय पर लोमड़ी के घर पहुँची और लंबी चोंच से दरवाज़ा खटखटाया। लोमड़ी ने उसे घर पर आमंत्रित किया और अंदर आने को कहा। फिर उसे खाने के मेज पर ले गई और उन दोनों के लिए उथले कटोरे में सूप परोसा। क्योंकि कटोरा सारस के लिए बहुत उथला था, इसलिए वह सूप बिल्कुल नहीं पी सकी थी। लेकिन लोमड़ी ने जल्दी ही अपना सूप चाट लिया। सारस गुस्से में और परेशान थी, लेकिन उसने अपना गुस्सा नहीं दिखाया और विनम्रता से व्यवहार किया। वहीं उसने मन ही मन में एक योजना बनाई लोमड़ी को सबक सिखाने के लिए। उसने फिर लोमड़ी को अगले ही दिन रात के खाने पर आमंत्रित किया। जब लोमड़ी उसके घर पर आई, तब उसने भी सूप परोसा, लेकिन इस बार सूप को दो लंबे संकरे फूलदान में परोसा। सारस ने अपने फूलदान से सूप को खा लिया, लेकिन लोमड़ी अपनी संकीर्ण गर्दन के कारण उसमें से कुछ भी नहीं पी सकी। अब ये सब देखकर लोमड़ी को अपना गलती का एहसास हुआ और वह भूखा घर चला गया।